ओके हेलो चैटर्स माई नेम इस रोई तैन यो वाचिंग रसल चैटर्स तो गैस आज भी मंडे नाइट रौ तो आप सभी लोगों ने देखी लियोगी अगर नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा जहां से आप वह सभी बाते जान प सब्सक्रिट में जीतने के बाद क्या रहा ब्रॉंस्ट्रॉमन का रियक्शन साथ-साथ-साथ एक नया नायम जूड देया गया इस साल के हौल-अफ फेम में और आखे क्यों ब्रॉंस्ट्रॉमन जीते एंड रोमन रेंज जान सीना सैथ ट्रॉल इस सभी सूपरस्टार की हा और आए यह कि इस मैच में जीतने के सबसे ज्यादा चैंसे इस के बाद नमबर आता है साशा बैंक्स का एंदेन बेई ली उसके बाद सोनिया डेउल मिकी जेम्स एंड मेंडी रोस सैवन मैन जुक्रिशन चेंबर मेंश की बात करनें जूकिया में देखने को मिलेगा मेंस क की बीच तो इस मैच में बैटिंगार्ट का कहना है कि सबसे जादा चांसे जीतने के दबिग डाउब रोमन रेंज की जैसी कि आप सभी लोग जानते हैं उसके बाद नंबर ब्राउन स्टुमेंड का फिर सैथ रॉलिंस उसके बाद फिन बैलर जॉन सिना एलायस सबसे कुछ भी नहीं होने वाला वहाँ पर में पांच पॉड़ नहीं बलकि चार पॉड़ी देखने को मिलेंगे लेकिन इस बार जो मैच की शुरुआत होगी वह एक तरह से होगी ट्रिपल थ्रेट मैच से क्योंकि शुरुआत में हमें तीन सूपरस्टार लड़ते वे तो रॉकी खत्म होने के बाद फॉल आउट में उन्होंने चैलेंज किया शेम असन सिजारो को और अब हमें देखने को मिलेगा रॉकी टैग टीम चैंबर्शिप के लिए एलमिशन चिंबर में टाइट वर्लड वाइड वर्सिस शेम असन सिजारो के बीच एक टाइटल नेक्स अपडेट जूड़ी है मौंस्टर अमंग मैन ब्राउंस्टुमेंट से तो रॉक है एपिसोड में गौंट्रेट मैश जीतने के बाद उन्हें अपने ऑफिशल ट्विटर अकॉर्ड पर एक ट्वीट किया जहां पर उन्हें लिखा कि मुझे कोई भी नहीं रोक सकत इश्यू चल रहे थे पहले डॉल डॉली और जेफ जैरेट की भी जिसके बाद जिस तरह से अब वो हौल अफ फेम में आया है वो काफी लोगों के लिए बहुत जाता शौकिंग है अब हमें इस बार के हौल अफ फेम में जो कंफरम नेम हो चुके है वो है गोल्डबग, आ रोमन रेंस इस मैच को नहीं जीते हैं और हुआ भी ऐसा ही और मैंने कहा था कि ब्रॉंस्ट्रमें तबाही मचाते वे नजर आएंगा वैसे भी हुआ यहां पर और ब्रॉंस्ट्रमें का मैच जीतना बिसमें ज्यादा कोई शौकिंग बात तो है नहीं क्योंकि सभी को पता मैच को नेक्स अपडेट जुड़ी है रोकी टीवी टेपिंग्स खत्म हो जाने के बाद मतलब ऑफएर जाने के बाद जहां वहां बैटी ओडियंस को एक डार्क मैच देखने को मिला जो कि था मैट हार्डी वर्सिस ब्रेवाइट की बीच और इस मैच में जीत हुई मैट ह और यह सुपरस्टार कोई और नहीं बलकि टाइटर स्वर्लवाइट के मेंबर अपोले कुर्यूस ने तो अब तक हम उन्हें जानते थे अपोले के नेम से लेकिन आगे जानेंगे सिर्फ अपोले के नेम से क्योंकि डवली ने यहां पर उनके नेम को शॉर्ट कर देए यह यह कोई पहली बार ऐसा नहीं है रिसेंटली भी जिसके हम जानते हैं ब्लजियन ब्रिदर्स में उनका नाम पहले एरिक रोवन और लियुक हारपर था अब उनका नेम है सिर्फ रोवन और हारपर और वैसी अलेक्जेंडर रूसेव एंटोनियो सिजारो काफी सारे नेम रह सब्सक्राइब के अपडेट्स न्यूज रिमर्स और कुछ इंट्रेस्टिंग बात जानने को मिलती रहें सो सी यू गाइस इन माय नेक्स्ट वीडियो